जय बागेश्वर धाम, जय माता दी। दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों, नए साल 2024 में आपकी जान लेना चाहता है यह एक व्यक्ति। ध्यान से सुनना, अगर अपने आने वाले भविष्य को सुरक्षित करना चाहते हैं तो दोस्तों बहुत गहरा राज खुलने वाला है। आखिर कौन है, सारी सच्चाई हम आपको बताएंगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में तीन बार जय माता दी अवश्य लिखे। दोस्तों सुन लो, आप आपकी जान तक ले सकती है, आपको पूरी तरह से बर्बाद कर देगी, आपके परिवार को उजाड़ कर रख देगी, क्योंकि यह औरत आपकी खुशियों को देखकर अंदर ही अंदर खूब तड़पती है। और पिछले साल यानी कि 2023 में इसने आपके ऊपर कई सारे टोने टोटके करवाए थे, लेकिन महादेव और बजरंग बली की कृपा से आप बच गए। लेकिन बहुत बड़ा असर भी आपके जीवन पर देखने को मिला है, जिसके चलते आपके जीवन में कई दुख आए हैं, कई तकलीफ आए हैं। लेकिन अब इस औरत ने पूरी तैयारी कर ली है और यह आने वाले नए साल में आपको पूरी तरह से बर्बाद करना चाहती है। आपके ऊपर मंत्रों से वार कर सकती है। इसने आपको पूरी तरह से अपने वश में कर लिया है। साथ ही में यह आपको अपनी मीठी मीठी बातों में फंसा लेगी और आपसे एक बहुत बड़ा पाप करवा लेगी। इस औरत से बचकर रहना बहुत जरूरी है, क्योंकि यह नया साल एक नई उम्मीद लेकर आया है। आपने भी सोचा होगा कि मैं नए साल में नई नई चीजें करूंगा, मैं अपनी जिंदगी में कुछ बड़ा हासिल करूंगा। लेकिन इस औरत ने भी सोच रखा है कि यह नए साल में आपकी जिंदगी में बड़ा तूफान लेकर आएगी, आपको आगे बढ़ने से रोकेगी। साथ ही दोस्तों, पिछले साल में दोस्तों आपने कई सारी सफलताएं हासिल करना चाहिए, लेकिन आप सफलता हासिल नहीं कर पाए, क्योंकि शोहरत ने आपकी तरक्की को मंत्रों से बांध रखा था। आपके ऊपर कई काले जादू करवाए थे, लेकिन आज मैं इस औरत का आपको नाम बताऊंगा, इसकी पहचान करना बताऊंगा, क्योंकि ये औरत कोई और नहीं है, कोई पराई स्त्री नहीं है, बल्कि ये आपकी अपनी ही है, आपके आसपास ही है और आपका इस औरत से बहुत गहरा रिश्ता भी जुड़ा हुआ है। कहते हैं ना कि दोस्तों, गैरों से क्या शिकायत करना जब अपने ही दुश्मन हो। अक्सर दोस्तों हमको दूसरों से खतरा नहीं होता जितना हमको हमारे अपनों से खतरा होता है, और यह औरत भी बिल्कुल वैसी की वैसी ही है। यह औरत एक बहुत ही जहरीली है, इसके अंदर बहुत पाप छुपा हुआ है, अंदर बहुत बड़ा दोस्तों षड्यंत्र रच रही है। इस औरत की पहचान करना आप सभी के लिए बहुत जरूरी हो चुका है, क्योंकि यह नए साल में पूरी तैयारी के साथ आई हुई है और अगर आपने इसको समय रहते नहीं पहचाना तो यकीन मानिए आपकी जिंदगी नरक से भी बदतर हो सकती है, क्योंकि नया साल दोस्तों आया है खुशियों लेकर। ग्रह सितारों ने आपकी जिंदगी में बड़े बदलाव करने की ठान ली है, क्योंकि शनि का महापरिवर्तन होगा। इस साल शुरुआत में ही आपको कई सारी खुशियां मिलेगी। शुरुआत में ही दोस्तों आपके काम धंधे बहुत अच्छे चलेंगे, आपके घर परिवार में भी।
दोस्तों, बहुत अच्छी खुशियां आएंगी, नए नवेले मेहमानों का आवागमन होगा, आपके घर में पुनः खुशियां लौट कर आ रही है। और जैसे ही खुशियां लौट कर आएगी वैसे ही दोस्तों इस औरत की काली निगाहें आपकी खुशियों पर पड़ जाएंगी। और जैसे ही दोस्तों की नजरें आपकी खुशियों पर पड़ी, इस औरत ने देखा कि आप अपने घर में बहुत खुश हैं, आप अपने घर में दोस्तों सभी से हंसकर सभी से मिलजुल कर रह रहे हैं। तो दोस्तों ये औरत फिर अपनी चाल चलना शुरू कर देगी। जब आप तरक्की करना शुरू करोगे, जब आप नए साल में दोस्तों खूब पैसा कमाओगे, खूब आगे बढ़ोगे, तो ये औरत दोस्तों आपको तरक्की करते हुए देख नहीं सकेगी और आपके खिलाफ काला जादू करवाएगी, टोना टोटका करवाएगी। क्योंकि पिछले साल तो इसने बहुत टोने टोटके आपके खिलाफ करवाए हैं। इसका दोस्तों सबूत भी मैं आपको दे देता हूं। देखिए दोस्तों, आपने पिछले समय में यह महसूस किया होगा कि आपके घर में दोस्तों अचानक से कुछ बुरी बुरी घटनाएं हो जाती थीं, जैसे कि कहीं अचानक से सांप निकल जाना, अचानक से दूध का उबल जाना, कहीं अचानक से बिल्ली घर में घुस जाती, या कोई जंगली जानवर घर में घुस जाता है, या फिर कोई अचानक से बीमार घर में पड़ जाता है। बहुत सारा पैसा हॉस्पिटल में लगाना पड़ता है, कोई घर का व्यक्ति धीरे धीरे पागल हो जाता है, बहुत झगड़ालू बन जाता है। ये सभी निशानियां होती हैं दोस्तों काला जादू की, टोने टोटके की, जो इस औरत ने आपके ऊपर करवाए हैं, आपके परिवार के ऊपर करवाए हैं। क्योंकि दोस्तों आपके ऊपर हंड्रेड परसेंट यह चीजें हुई हैं, ये मैं गारंटी देता हूं। लेकिन अब आपको ये गलतियां नहीं करनी है, क्योंकि आज मैं पूरा रामबाण उपाय बताऊंगा, इस औरत की पहचान करना बताऊंगा और अभी अभी उस औरत का नाम भी बताऊंगा, और आप उससे रिश्ता भी तोड़ दोगे तो आप बच जाओगे। देखिए दोस्तों, आपके घर में कई लोग आते हैं, आपके कई रिश्तेदार आते हैं, आपके कई पड़ोसी आते हैं, आपके घर में कई जान पहचान वाले आते हैं। जरूरी तो नहीं कि हर कोई सच में आपका सच्चा साथी हो, सच्चा अपना हो, सच्चा रिश्तेदार हो। आपको खुश देखकर हर कोई खुश नहीं होता है। देखिए, जब हम जिंदगी में तरक्की करते हैं तो अक्सर हमारी तरक्की को देखकर लोग जलने लग जाते हैं। अक्सर दोस्तों हमारी तरक्की, हमारी खुशी को देखकर लोग बहुत ज्यादा जलते हैं, क्योंकि हर कोई नहीं चाहता है कि आप आगे बढ़ो। देखिए, लोग चाहेंगे कि आप जीवन में थोड़ी तरक्की करो, लेकिन उतनी मत करो कि वह उनसे भी आगे निकल जाए। टेन, जब आप अपने पड़ोसी से ज्यादा कमाएंगे, जब आप अपने रिश्तेदार से ज्यादा कमाने लगोगे तो उनकी आंखों में आएगा, और फिर ये लोग क्या करेंगे? आपको आगे बढ़ता देख वह आपके ऊपर नजर लगाएंगे, आपके ऊपर काला जादू करवाएंगे कि आप आगे न बढ़ो, आप घर में खुशी खुशी ना रहो। दोस्तों, जब आपके बच्चे बड़े बड़े स्कूल में जाते हैं, जब आपके घर की औरतें बड़े बड़े गहने पहनती हैं, महंगे महंगे वस्त्र पहनते हो, महंगी गाड़ी आप खरीदते हो, तब आपके रिश्तेदार जब यह सब देखते हैं तो उनके मन में आता है, और फिर उनकी काली नजरें आपकी खुशियों पर लगना शुरू हो जाती है। और फिर ये लोग आपको नीचा गिराने के लिए दोस्तों कुछ कर नहीं पाते।
तो दोस्तों, ये बस केवल एक ही चीज करते हैं और वह है आपके खिलाफ टोने टोटके करना। ये लोग आपके घर में छुपकर छुपकर आते हैं, आपसे मिलने के बहाने आएंगे और आपके घर में जादू टोना करके चले जाएंगे। कभी कभी आपके घर में कीलें फेंक कर चले जाएंगे, कभी तिल के दाने, कभी उड़द उड़द के दाने फेंक कर चले जाएंगे, कभी लोहे के छर्रे फेंक कर चले जाएंगे। ये सब काला जादू की निशानी होती है और इनको जादू करना अच्छे से आता है तो लोग तो आपको इनसे बचना पड़ेगा। अब सवाल आता है कि आखिर वह औरत कौन है जो आपको नए साल 2024 में बर्बाद करना चाहती है। तो देखिए दोस्तों, आपकी राशि के लिए जो सबसे बड़ा खतरा होता है वह अनाम की औरत से होता है। आपकी राशि की सबसे बड़ी जो शत्रु है वह अनाम की, यानी कि अंग्रेजी के अक्षर से एफ और एप्पल अक्षर से जो अक्षर शुरू होता है उससे आपको बहुत बड़ा खतरा होता है। उनसे आपको बचकर रहना पड़ेगा, क्योंकि अक्सर अनाम की स्त्रियां आपके लिए खतरा बनती है, आपको बर्बाद करना चाहती है। आप लोगों को अनाम की स्त्रियों से बचकर रहना है। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि अगर आपकी अनाम की आपकी मां भी हो सकती है, अनाम की आपकी पत्नी भी हो सकती, आपकी बहन भी हो सकती है। तो देखिए, जो नजदीकी रिश्ते होते हैं वह निस्वार्थ भाव से आपके साथ जुड़े होते हैं, उनको आपसे कुछ नहीं चाहिए होता है। तो दोस्तों, उनके ऊपर आप शक न करें। शक करना है तो आपके आस पड़ोस में अगर कोई अनाम की स्त्री हो तो आप उस पर कर सकते हैं। कोई दूर के रिश्तेदार हो आप उस पर शक कर सकते हैं। उनसे थोड़ा सा बचकर रहें, उनको आप अपने घर में ना आने दें। अगर आती भी है यह उड़ते अनाम की, तो आप उन पर नजर हमेशा बनाकर रखें, क्योंकि यह उड़ते इनके मन में बहुत बड़ा पाप छुपा होता है। इनकी राशि दोस्त जो है और आपकी राशि जो है, दोनों के बीच में कभी भी दोस्त तो बन नहीं पाती है। हमेशा दोस्तों किसी न किसी बात पर आपके बीच में तकरार जरूर होगी। लाख दोस्तों, वह स्त्री बहुत अच्छी होगी, उसका दिल भी बहुत अच्छा होगा, लेकिन उसके जीवन में कुछ ऐसी घटनाएं हो जाएंगी कि ना चाहते हुए भी उसको आपको धोखा देना पड़ेगा ही पड़ेगा। देखिए दोस्तों, पिछला साल आप सभी की जिंदगी में बहुत उतार चढ़ाव भरा हुआ रहा है। खुशियां भी आई हैं और दुख भी आया है। हम यह नहीं कह रहे कि आपने केवल दुख ही सहा है। देखिए, कई मौके भी आपको मिले हैं। पिछले साल बहुत पैसा आपने कमाया भी है और बहुत पैसा गवाया भी है। देखिए दोस्तों, सुख और दुख दोनों ही दोस्तों व्यक्ति को भोगना ही भोगना है। देखिए, आप एक समय पर सुख भोगोगे तो एक समय ऐसा आएगा कि आपको दुख भी भोगना पड़ेगा।
इंसान या तो जवानी में सुख भोग लें या तो बुढ़ापे में सुख भोग लें, लेकिन देखिए अपनी जिंदगी का जो कुछ हिस्सा होता है उसमें दुख आता ही आता है। जरूरी नहीं कि केवल पैसों का ही दुख हो। अक्सर इंसान को किसी को धन दौलत का दुख होता है तो किसी को घर परिवार का दुख हो जाता है, किसी को संतान का दुख हो जाता है, तो दोस्तों किसी को बीमारी का दुख हो जाता है तो किसी को किसी व्यक्ति की पीड़ा हो जाती है। ऐसे दुख कई प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों आपके जीवन में भी होगा और कई लोगों के जीवन में भी होगा। तो अक्सर दोस्तों हमारे आस पड़ोस के जो लोग होते हैं या फिर हमारे जो रिश्तेदार होते हैं, उनको हमारा दुख नजर नहीं आता कि हम अपने जीवन में कितना दुख झेले हुए हैं, पिछले समय में आपने कितनी ठोकर खाई है, हमने कितनी मेहनत करी है, तब जाकर हमने कुछ सुख के पल हासिल करे हैं, कुछ धन कमाया है। वह ये नहीं देखते हैं। उनको बस केवल यह दिखता है कि हम कितना धन कमा रहे हैं, हम कितने ऐशो आराम से जिंदगी जी रहे हैं। वह ये नहीं जानते कि इस सुख के पीछे कितने दिनों की रातें हमने सोई नहीं हैं, कितने दिनों तक हमने मेहनत करी है, कितने हमारे पैरों के छाले हैं, यह कोई नहीं देखेगा। तो दोस्तों ऐसे लोगों से हमको बचकर रहना है, इसलिए आप अपने गले में काला धागा हनुमान जी के नाम का अवश्य पहने, क्योंकि लोगों की काली नजर लगने में देर नहीं लगती है। दोस्तों अक्सर व्यक्ति जब हमें खुश देखता है तो उसकी आंखों में दोस्तों हम खटकने लगते हैं। देखिए, कहते हैं ना कि बच्चे को मां की नजर भी लग जाती है। ठीक वैसे ही दोस्तों आपके जो अपने होते हैं उनकी नजर भी आपको लग सकती है, इसलिए ध्यान रखिएगा। समझदार व्यक्ति वही है जो हमेशा अपनी सुरक्षा को सर्वोपरि रखे। देखिए, जिस प्रकार हम गाड़ी चलाते हैं तो हम हेलमेट पहन रखते हैं ताकि हम कभी गिर जाएं तो हमारे सर पर चोट ना लगे। फिर वहीं हम जब नया घर लेते हैं तो उसका हम बीमा करवाते हैं, इंश्योरेंस करवाते हैं। नई गाड़ी लेते हैं तो उसका भी हम इंश्योरेंस करवाते हैं। हम अपने जिंदगी का भी बीमा करवाते हैं कि हमें कभी चोट लग जाए तो अस्पताल में हम बीमा पक्का कर पैसा भर सके। ठीक वैसे ही हमको दो तो हमारे जीवन का बीमा। दोस्तों वो कैसे होता है? देखिए, अगर किसी की बुरी नजर लग गई या फिर दोस्तों आप चाहते हैं कि आपको किसी की बुरी नजर नहीं लगे, कोई व्यक्ति आपका बाल बांका नहीं कर पाए, कोई व्यक्ति आपके ऊपर काला जादू करवा दे तो भी आपके ऊपर असर ना हो, तो दोस्तों उसका बीमा कैसे होगा? उसका बीमा होता है हनुमान जी के साथ। दोस्तों हनुमान जी उसका बीमा करते हैं और वह कैसे होता है, आपको हनुमान जी के नाम का एक धागा अपने गले में पहनना है, साथ ही अपने घर पर एक घर के जो मुख्य द्वार होता है उस पर एक नारियल बांध देना है लाल कपड़े में हनुमान जी के नाम का, जिससे आपके घर को किसी की नजर नहीं लगेगी और आपको भी किसी की नजर नहीं लगेगी। घर का प्रत्येक व्यक्ति हनुमान जी के नाम का धागा अवश्य रूप से पहने। किसी भी बजरंग बली के मंदिर जाइए और दोस्तों वहां पर से बजरंग बली के नाम का धागा उनके चरणों में रखकर उसमें करीब ग्यारह गांठ लगाकर दोस्तों आप पहन लें और घर का प्रत्येक व्यक्ति पहन ले और घर के मुख्य द्वार पर दोस्तों आप एक नारियल उसे लाल कपड़े में बांधकर हनुमान जी के चरणों में रखकर अपने घर के मुख्य द्वार पर बांध लें। इससे आपका घर पूरा एक सुरक्षा कवच में दोस्तों बंध जाएगा। फिर चाहे कोई कितना भी बड़ा काला जादू करे, कितने भी मंत्र फूंके, कितनी भी काली नजर आपके घर पर लगाए, आप पर लगाए फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपके घर की रक्षा, आपकी रक्षा स्वयं बालाजी महाराज करते हैं। लेकिन दोस्तों अब बात होती है कि किसी ने आपके ऊपर पहले से करवा रखा है तो उससे बाहर कैसे आया जाए, क्योंकि आपकी जिंदगी में तो दुख आ ही रहे हैं। आपके घर में दोस्तों नकारात्मक शक्तियों ने वास कर ही लिया है। अब आप उससे बाहर कैसे आओगे? देखिए, अगर आपको यह एहसास होता है कि आपके ऊपर किसी ने कुछ करवा दिया है, आपके घर में कोई व्यक्ति बार बार बीमार पड़ रहा हो, हॉस्पिटल में बार बार पैसा लग रहा हो, साथ ही दोस्तों आए दिन कोई ना कोई घटना होती रहती है, तो समझ जाइए कि किसी ने आपके ऊपर कुछ ना कुछ काला जादू तंत्र मंत्र जरूर करवाया है। अब उससे बाहर आना है तो कोई और केवल उसका एक ही तरीका है, और वह तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूं, इसलिए बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। और वीडियो के अंत में दो ऐसे उपाय बताऊंगा जिसको अगर आपने कर दिया तो ये जो नया साल 2024 है वह आपका सबसे बड़ा शानदार नया साल रहेगा। आप खूब कमाओगे, आपको हर खुशी मिलेगी, फिर चाहे धन दौलत हो, फिर चाहे संतान हो, फिर चाहे घर का मकान हो, फिर चाहे कर्ज से मुक्ति पाना हो, फिर चाहे किसी का प्रेम पाना हो, चाहे विवाह करना हो, सब कुछ आपको इस नए साल यानी कि 2024 में मिल जाएगा। तो दोस्तों वह उपाय आपको मैं वीडियो के अंत में बताऊंगा। अभी मैं आपको बताता हूं कि अगर आपके ऊपर किसी ने कुछ करवाया है, किसी औरत ने करवाया है, किसी दुश्मन ने करवाया है, तो आप कैसे बचे। देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले अपने घर में जितनी भी गंदगी है उसको साफ करना है। देखिए, घर में जो मकड़ी के जाले होते हैं उनमें भी नकारात्मकता बहुत जल्दी आकर्षित हो जाती है। साथ ही घर में कूड़ा कचरा हो तो उसे तुरंत बाहर फेंक दें। घर में कोई बंद इलेक्ट्रॉनिक का सामान है तो या तो उसे ठीक करवा लें या तो उसे बाहर कर दें। साथ ही दोस्तों, घर में कोई फर्नीचर है, अगर उसमें कीड़े लग रहे हो तो उसको भी दोस्तों बाहर कर दें, क्योंकि इन चीजों में नकारात्मक शक्तियां बहुत जल्दी आकर्षित हो जाती हैं। नकारात्मक शक्ति अगर आपके घर में आ गई तो फिर आपके घर में सब कुछ बुरा होने लगेगा। सुबह जल्दी उठना शुरू करें और साथ ही दोस्तों आप अपने घर में प्रतिदिन अगरबत्ती, दीपक भगवान के जरूर लगाएं। साथ ही रोजाना घर में गंगा जल का छिड़काव अवश्य रूप से करना चाहिए। इससे नकारात्मक शक्तियां घर में प्रवेश नहीं करती हैं। साथ ही सुबह और शाम दोनों समय आपको घर में लोबान और गूगल का धूप अवश्य लगाना है। घर के हर एक कोने में जहां बंद कमरा हो वहां पर भी आपको यह धुआं करना है। इससे नकारात्मक शक्तियां घर से दूर भाग जाती हैं। साथ ही घर की खिड़कियां हमेशा खुली रखें।
घर में सूरज का प्रकाश आता है तो घर में कोई भी नकारात्मक शक्ति नहीं ठहरती है। इसलिए कोशिश करें कि घर में सूरज का प्रकाश थोड़ा सा भी आए, लेकिन आए जरूर। तो दोस्तों, ये कुछ नियम है जो आपको अवश्य अपनाने चाहिए। रोजाना प्रतिदिन सुबह सुबह हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करें या फिर टीवी या मोबाइल में चलाकर घर के प्रत्येक व्यक्ति के कानों में हनुमान चालीसा का पाठ जरूर सुनाना है। आप लोगों को इससे घर में नकारात्मक शक्तियां नहीं आएगी। अब अगर दोस्तों हम आपको 2024 में हर एक चीज पानी है जिस चीज की आप दोस्तों कल्पना करते हो, जिस चीज के लिए आप तड़पते हो, अगर आपको सब कुछ पाना है तो मैं जो आपको बताऊंगा वह आपको करना है यह उपाय। दोस्तों, पिछले साल 2023 में जिस जिसने किया, यानी कि 2022 के अंत में हमने ये उपाय जिस जिसको बताया था अपने YouTube के माध्यम से उन लोगों ने जब किया था, तो दोस्तों अभी अभी कई सारे मैसेज आ रहे हैं हमारे पास की गुरुजी हमने पिछले साल जो उपाय आपने बताया था वह किया था और इस साल हमको बहुत फायदा हुआ, इस साल हमको बहुत सारी हमारी मन्नतें पूरी हुई है। तो अगर आप भी दोस्तों वैसा ही करना चाहते हैं तो दोस्तों इस उपाय को जरूर करिएगा, आपको भी अवश्य रूप से फायदा होगा। सबको फायदा होता है, आपको भी होगा। तो ध्यान से सुने देखे दोस्तों, सनातन धर्म में तुलसी का पौधा बेहद पवित्र और पूजनीय माना जाता है। तुलसी में माता लक्ष्मी का वास होता है। ऐसे में यदि आप चाहते हैं कि मां लक्ष्मी की कृपा पूरे नए साल आपके ऊपर बनी रहे तो अभी जाइए और तुलसी का पौधा घर लेकर आ जाइए। अगर पहले से आपके घर में तुलसी का पौधा है तो एक तारीख के दिन तुलसी के पौधे को माता रानी की चुन्नी चढ़ाएगा, उसमें जल चढ़ाएगा, तुलसी की अच्छे से सफाई करिएगा और पूजा करिएगा। नियमित रूप से आप अच्छे से देख रेख करें, इससे आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी, हर काम में आपको सफलता मिलेगी। देखिए दोस्तों, साल का अंतिम दिन रविवार और नए साल का पहला दिन सोमवार है। ऐसे में सूर्यदेव और भगवान शिव जी की पूजा जरूर करनी है। इसके लिए आप सूर्यदेव को जल चढ़ाएं और भगवान शिव के लिए सोमवार का व्रत रखें। ऐसा करने से घर में खुशहाली आएगी, साथ ही साल भर आपके साथ कोई भी अनहोनी नहीं होगी। देखिए दोस्तों, दिसंबर 2023 खत्म होने वाला है और उसके पहले ही आप घर में गोमती चक्र, दोस्तों गोमती चक्र जरूर लेकर आएं। इसके साथ ही इसे अभिमंत्रित करके घर की तिजोरी में रख दें। इससे घर में सुख शांति आएगी, साल भर बरकत रहेगी, धन लाभ होगा, स्वास्थ्य में भी अच्छी तरोताजगी देखने को मिलेगी। तो यह उपाय आपको जरूर जरूर करना चाहिए। देखिए दोस्तों, नया साल तो आ रहा है, तो क्यों ना साल की शुरुआत किसी अच्छे काम से करूं। आप वृद्धाश्रम जा सकते हैं या फिर अनाथालय जा सकते हैं। वहां जाकर दोस्तों आप या तो खाना बांट सकते हैं या फिर कोई पहनने की ठंड में। दोस्तों दोस्तों आपको शॉल बांट सकते हैं, कोई ऊनी कपड़ा बांट सकते हैं। इससे शनिदेव आपके ऊपर पूरे साल बहुत कृपा बरसाएंगे। यूं तो यह अंग्रेजी का नया साल है, क्योंकि हिंदू धर्म का नया साल दोस्तों आगे शुरू होता है, इसलिए भले ही नया साल है, अंग्रेजी का नया साल है, लेकिन एक उम्मीद की नई किरण लेकर आया है। तो क्यों ना इसे भी हम सनातनी उपाय से ही करें। तो आज की इस वीडियो में हमने उपाय बताए हैं, साथ ही उस औरत का नाम भी बताया है जिससे आपको इस नए साल में खतरा होने वाला है। उपाय भी बताए हैं, उस औरत से बचने के सभी तरीके साहब को जानकारी दे दी है। तो बस आपको आज के इस वीडियो को अभी भी लाइक कर देना है।